नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। दोस्तों, हम लोगों ने UP POLICE RE -EXAM 2024 के लिए जीके के 40 महत्वपूर्ण प्रश्नों की डेली बेस पर एक श्रृंखला प्रारंभ की है और उस कड़ी में ये आज का भाग 44 है। ये video UP POLICE RE -EXAM के अलावा UPPCS, BPSC, RO, ARO, VDO, railway, लेखपाल, पटवारी आदि सभी एग्जाम के लिए जो है समान रूप से उपयोगी महत्वपूर्ण है। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, इन लोगों ने हमारे चैनल JP ONLINE EDU को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर और प्रमोट भी जरूर से कर दीजिएगा। तो देर न करते शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रश्न संख्या एक पे आते हैं, किस देश के साथ म्यांमार की अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे लंबी है? बांग्लादेश, चीन, लाओस या भारत? तो देखेंगे म्यांमार चीन के साथ सबसे लंबी सीमा रेखा साझा करता है, जिसकी लंबाई लगभग 2129 किलोमीटर है। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, चीन। प्रश्न संख्या दो पे आते हैं, रॉकेट किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? ऊर्जा संरक्षण, बर्नौली प्रमेय, संवेग संरक्षण या इनमें से कोई नहीं। तो रॉकेट जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीन पे आते हैं, दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? घर्षण बल, अभिकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल या इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब होगा ऑप्शन सी अपकेंद्रीय बल। प्रश्न संख्या चार पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस भाषा में द इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा जाता था? गुजराती, तमिल, उर्दू या अंग्रेजी? तो बात करें द इंडियन ओपिनियन की, तो ये गांधी जी द्वारा अफ्रीका में चलाए जाने वाला एक जो है, अ, डेली अखबार पत्र था और ये गुजराती, तमिल और अंग्रेजी भाषा में छपता था, जबकि ये उर्दू भाषा में नहीं छपता था। तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या पाँच पे आते हैं, हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है? फल, प्रकंद, कंद या जड़? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, प्रकंद। प्रश्न संख्या छह पे आते हैं, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है? इंदौर, पारसनाथ पर्वत, मध्य प्रदेश अथवा आबू पर्वत। तो देखेंगे दिलवाड़ा मंदिर या देलवाड़ा मंदिर पाँच मंदिरों का एक समूह है और यह राजस्थान के जोधपुर के निकट सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में स्थित है। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी। प्रश्न संख्या सात पे आते हैं, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? कूटपाद, कोशिका मुंह, सीलिया या गुदा द्वार। तो अमीबा जो है कूटपाद के द्वारा भोजन का अंतर्ग्रहण करता है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा।
प्रश्न संख्या आठ पे आते हैं, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली कौन सी है? पियामीटर, यूमीटर, ड्यूरामीटर या एरेक्वेनाइड? तो मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली को कहते हैं ड्यूरामीटर। ऑप्शन सी सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या नौ पे आते हैं, अपनी धुरी पर सूर्य की ओर अधिक झुकाव के कारण निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह लेटा हुआ ग्रह के उपनाम से जाना जाता है? बृहस्पति, शनि, अरुण या वरुण। तो अरुण ग्रह का घूर्णन अक्ष जो है अत्यधिक झुका हुआ है और अत्यधिक अच्छे झुकाव के कारण ही इस ग्रह को लेटा हुआ ग्रह कहते हैं। तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या दस पे आते हैं, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू, रविन्द्रनाथ टैगोर, बाल गंगाधर तिलक अथवा व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था के चार संस्थापक थे, विष्णु कृष्ण चिपलोनकर, बाल गंगाधर तिलक, गोपाल गणेश आगरकर और महादेव बल्लाल नाम जोशी। तो इसमें जो है सही जवाब होगा ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक। प्रश्न संख्या ग्यारह पे आते हैं, महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा था? हिटलर, जिन्ना, चर्चिल या माउंटबेटन? तो चर्चिल ने महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर कहा था। प्रश्न संख्या बारह पे आते हैं, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए प्रदान किए जाते हैं? सिनेमा, साहित्य, खेलकूद या विज्ञान? तो अर्जुन पुरस्कार जो है एक प्रसिद्ध जो है खेल सम्मान है जो खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वालों को दिया जाता है। तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह पे आते हैं, पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी किस तिथि को होती है? बाईस जुलाई, तीस जनवरी, चार जुलाई अथवा इक्कीस सितंबर। तो जब पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो यह अपसौर कहलाता है और अपसौर की स्थिति जो है चार जुलाई को होती है और ऐसी स्थिति में पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर होती है और न्यूनतम दूरी जो है तीन जनवरी को होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, चार जुलाई। प्रश्न संख्या चौदह पे आते हैं, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा कब दिया था? उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ तिरालीस, उन्नीस सौ चौवालीस या उन्नीस सौ पैंतालीस में। तो छह जुलाई उन्नीस सौ तिरालीस को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया था। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या पंद्रह पे आते हैं, अनवारे सुहैली ग्रंथ किसका अनुवाद है? पंचतंत्र, सूरसागर, रामायण या महाभारत? तो अनवारे सुहैली पौराणिक संस्कृत नीति कथा पंचतंत्र का फारसी अनुवाद है और पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में इसका फारसी में अनुवाद हुसैन इब्न अली वेज अल कासिफ ने किया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए पंचतंत्र। प्रश्न संख्या सोलह पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत की श्रेणी में आता है? कोयला, बायोगैस, प्राकृतिक गैस अथवा पेट्रोलियम। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी बायोगैस। प्रश्न संख्या सत्रह, नेपाल की राजधानी काठमांडू किस नदी के तट पर अवस्थित है? कोसी नदी के, गोदावरी नदी के, बागमती नदी के या नारायणी नदी के? तो नेपाल की राजधानी काठमांडू जो है बागमती नदी के तट पर अवस्थित है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब होगा।
प्रश्न संख्या अठारह पे आते हैं। लोक नृत्य राहुल का संबंध उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस एक क्षेत्र से है? पूर्वी क्षेत्र से, मध्य क्षेत्र से, बुंदेलखंड क्षेत्र से अथवा पश्चिमी क्षेत्र से। तो बात करें राहुल लोक नृत्य तो बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रचलित है और यह नृत्य ब्रजभूमि में रथ के पहिए पर अनेक घड़ों को रखकर किया जाता है और इसे ब्रजभूमि का घड़ा नृत्य भी कहते हैं। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, बुंदेलखंड क्षेत्र। प्रश्न संख्या उन्नीस पे आते हैं। उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था? अवंतिका, पाटलिपुत्र, तक्षशिला या इंद्रप्रस्थ। तो बात करें उज्जैन का तो प्राचीन काल में इसका नाम अवंतिका था। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या बीस पे आते हैं। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली कौन सी है? पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा, न्याय दर्शन या सांख्य दर्शन। तो कपिल मुनि का जो दार्शनिक सिद्धांत था वो था सांख्य दर्शन का। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या इक्कीस पे आते हैं। पायरोमीटर निम्नलिखित में से किसके मापन में प्रयुक्त होता है? उच्च ताप, घनत्व, आर्द्रता या वायुमंडलीय दाब। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए, उच्च ताप। प्रश्न संख्या बाईस पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसने आईन अकबरी एवं अकबरनामा नामक पुस्तक लिखी है? फैजी ने, हकीम हुमाम ने, अबुल फजल ने अथवा अब्दुल रहीम ने। तो आप बात करें आईन अकबरी एवं अकबरनामा तो ये अकबर के नवरत्नों में से एक अबुल फजल ने लिखी थी। तो ऑप्शन सी का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेईस पे आते हैं। ईरानी कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? हॉकी, पोलो, क्रिकेट या फुटबॉल। तो ईरानी ट्रॉफी भारत के एक घरेलू जो है क्रिकेट प्रतियोगिता है। तो सही जवाब होगा ऑप्शन सी, क्रिकेट। प्रश्न संख्या चौबीस, शारदा अधिनियम किससे संबंधित था? भारतीय साहित्य, भारतीय विवाह व्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था अथवा भारतीय प्रशासन। तो शारदा अधिनियम बाल विवाह व्यवस्था से संबंधित है। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निरोधक अधिनियम ने पुरुषों और महिलाओं की न्यूनतम आयु क्रमशः चौदह और अठारह वर्ष निर्धारित की और इस कानून को शारदा अधिनियम के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या पच्चीस, वह स्थानीय शासक कौन था जिसने मई चौदह सौ अंठानवे में कालीकट में पहुँचने पर वास्को डी गामा का स्वागत किया था या मिला था? सिराज, भगवान लाल, राजेंद्र नगर नायर या जामोरिन। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, जामोरिन। प्रश्न संख्या छब्बीस, लुइस ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? एक जनवरी, तीन जनवरी, चार जनवरी या पाँच जनवरी। तो हर साल चार जनवरी को ब्रेल लिपि के खोज करने वाले लुइस ब्रेल के जन्मदिन यानी चार जनवरी को वर्ल्ड ब्रेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ऑप्शन जो है सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या सत्ताईस, महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तीस, पाँच अप्रैल उन्नीस सौ इकतीस, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस या पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस।
प्रश्न संख्या अट्ठाईस, सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईस्वी में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? मूलराज प्रथम, भीमदेव सेकंड, भीमदेव प्रथम अथवा इनमें से कोई नहीं। तो जब महमूद गजनवी ने 1025 ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था, तब भीम प्रथम उस क्षेत्र पर शासन कर रहा था, लेकिन भीम प्रथम वहां से भाग गया। तो ऑप्शन जो है सी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या उनतीस, निम्नलिखित में से किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? विजय सेन, लक्ष्मण सेन, धर्मपाल या देवपाल? तो इन सभी में लक्ष्मण सेन ऐसे थे जिन्हें एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीस पे आते हैं, निम्नलिखित शहरों में से किसमें लिंगराज मंदिर अवस्थित है? श्रवण बेलगोला, बीजापुर, भुवनेश्वर या कोलकाता? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, भुवनेश्वर। लिंगराज मंदिर ग्यारहवीं शताब्दी के दौरान सोमा वंश के राजा जाजति केसरी द्वारा बनवाया गया था और यह मंदिर भुवनेश्वर शहर में स्थित है और यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। भगवान शिव के लिंग की पूजा की जाती है जिसे स्वयंभू का माना जाता है। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या इकतीस, पाल वंश का संस्थापक कौन था? देवपाल, गोपाल, धर्मपाल या इनमें से कोई नहीं। तो पाल साम्राज्य की नींव 750 ईस्वी में राजा गोपाल पाल ने डाली थी। तो ऑप्शन जो है बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या बत्तीस, चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, संचित ऊर्जा या यांत्रिक ऊर्जा? तो चाबी भरने वाली घड़ी में जो है स्थितिक ऊर्जा होती है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या तैंतीस, बाह्य अंतरिक्ष में किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देगा? काला, सफेद, लाल या नीला? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, काला। प्रश्न संख्या चौंतीस पे आते हैं, सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा, नौसंचालकों द्वारा, इंजीनियरों द्वारा अथवा डॉक्टर द्वारा। तो सोनार जो है एक ऐसा यंत्र है जिसका प्रयोग नौसंचालक करते हैं। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या पैंतीस, अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक वही रहता है, बढ़ जाता है, घट जाता है या कोई संबंध नहीं है। तो अशुद्धियों का द्रव का जो है क्वथनांक होता है वह जो है बढ़ जाता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या छत्तीस पे आते हैं, लोसांग एक उत्सव है जो मनाया जाता है सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में, केरल में या नागालैंड में। तो लोसांग त्यौहार जो है भूटिया जनजाति का सिक्किमी नववर्ष है जिसे प्रत्येक वर्ष दिसंबर के महीने में मनाया जाता है। तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा।
प्रश्न संख्या सैंतीस, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? सरदार पटेल, महलनोबिस, दादा भाई नौरोजी अथवा वी के आर वी राव। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी जिन्हें भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन भी कहा जाता था, उन्होंने अठारह सौ छिहत्तर में राष्ट्रीय आय का पहला अनुमान तैयार किया। उन्होंने पहले कृषि उत्पादन के मूल्य का आकलन करके और फिर गैर कृषि उत्पादन के रूप में एक निश्चित प्रतिशत जोड़कर राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। प्रश्न संख्या अड़तीस पे आते हैं। क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? वर्ष 1940, 1942, 1946 या वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो आप देखेंगे 22 मार्च से 11 अप्रैल 1942 को स्टैफोर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में क्रिप्स मिशन को भारत भेजा गया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी 1942। प्रश्न संख्या उनतालीस पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी असोम की राजधानी है? ईटानगर, दीसपुर, इम्फाल या आइजोल। तो असोम की राजधानी है दीसपुर, जबकि ईटानगर जो है अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है, इम्फाल मणिपुर की राजधानी है और आइजोल मिजोरम की राजधानी है। प्रश्न संख्या चालीस, भारत के संविधान में कहा गया है कि भारत की संसद के तीन अंग होते हैं। इनमें से एक अंग है लोकसभा, दूसरा अंग है राज्यसभा, जबकि तीसरा अंग है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या लोकसभा अध्यक्ष। तो भारतीय संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा।